आपको पता ही है बाकी के वीडियो भी आपने देखे होंगे जैसा कि आपको पता है इस बार 40% जो है TMA के सब्जेक्ट्स में आपको पता है जो बाकी के 60% आपको पढ़ने है तो देखते हैं कि 12 chapters जो है आपके वो कौन-कौन से है जो नहीं पढ़ने है तो पहला आपके 1st और 3rd जो है आपका नहीं पढ़ना आपने 2nd chapter पढ़ना है 4th, 7th, 8th नहीं पढ़ना आपको 5th, 6th, 9th पढ़ना है ठीक है 10th, 11th उसके बाद 12, 13, 14, 15, 16, 17 जो है आपको पढ़ना है आपकर उसके बाद 4th वाले पार्ट में 8th growth and development नहीं पढ़ना आपको 19, 20, 21 जो है पढ़ना है and last जो text style and plotting है उसमें 22, 23, 25 जो है वो नहीं पढ़ना 24, 26, 27 जो है पढ़ना है आपने उसके बाद आता है आपर optional module का optional module जो हम पता है कि housekeeping है और creative hand embroidery है ठीक है अगर आप 6A वाला कर रहे हो तो ठीक है exam में 6A ही करोगे अगर B वाला कर रहे हो तो B वाला करोगे suppose कर आपने housekeeping की study की तो L 28 chapter नहीं पढ़ना है तो 29, 30, 31 ही पढ़ना है ठीक है अगर B पढ़ रहे हो आप तो 28 नहीं पढ़ना सेम ठीक है 29, 30, 31 पढ़ना आपको ठीक है यह तो हो गया आपका reduced levels अब हम देखते है कि question paper का जो pattern है वो किस तरह से बनाया जागी है उसके बाद हम एक sword sample paper देखेंगे ठीक है जैसा कि आपको पता है कि two and half hours का home science paper होता है है 80 marks का होना है ठीक है objective type से हम देखें तो knowledge based question जो 20 marks का understanding जो 36 का और application base जो 24 marks का questions आएंगे main जो है number of questions की recording देखना है हमें तो वो देखते हैं long answer जो है LA 5 marks का 2 questions आएंगे जो sort answer 3 marks के 4 questions आएंगे और जो very sort 2 marks के वो 9 questions आएंगे तो total से subjective वाला part है आपको 15 questions आएंगे 40 marks के ठीक है objective types की बात करें तो MCQ 16 marks मतलब 16 questions 16 marks आएंगे उसके बाद objective type second part जो है आप 2 marks वाले आएंगे जिसमें philips होगा match the column होगा paragraph case based हो गया one word हो गया true false हो गया यह total 12 questions आएंगे 24 marks से ठीक है 28 questions यह हो गए 15 नहीं total 43 questions आएंगे आएंगे आपके ठीक है 50% of questions have an internal choice जैसे आपको पता है कि 80 में से आपको 40-40 डिवाइड कर लो 40 में तो जो question आगे वही करने है उसके बाद बाकी के 40 वाले होगे उसमें internal choice होगे जैसे यह करो या यह करो वाला हिसाब है अगर difficult level की बात करें तो difficult 16 marks से questions आएंगे optional module 12 marks का आता है ठीक है चलिए अब हम देखते हैं salt sample पर जो कि exam point of this का भी important आपके लिए ठीक है आपको एक तरह से base पसा चलियागा कि इस तरह से question paper की design होगी ठीक है तो पहला part जो इसमें लिखा हुआ है question paper 43 marks 43 questions के होंगे जैसा कि अब हमने दिखा ही था सारे question compulsory है और सभी के सामने marks indication होती है कि कितने नंबर का है उसके बाद इन्होंना कि आपके पास दो module है module A, module B, आपको कोई B module करना चाहते हो तो उसमें mention करके solve कर सकते हो that means कोई A की module करना है ठीक है चलिए section A में जो है आपको A और B पार्ट में डिवाइड किया गया first जो है mcq user second जो पार्ट आपका 17 to 28 जो है objective type questions है जिसमें आपने fillets देखा था two false देखा था ठीक है paragraph वाले questions देखे थे वही हम दिखेंगे फिर section B जो है question number 29 से 37 very short है 2 marks से होते हैं आपको 32 50 words में लिखना होगा 30 80 40 1 जो है 50 to 80 words में लिखना होगा 3 marks फिर उसके बाद long जो है 42 43 जो है 5 marks सा वह आपको 80 से लेकर 120 words तर लिखना है sorry question देखते हैं जैसा कि पहला question है आपको यहाँ पर अगर first का first part करना है तो आप यह कर सकते हैं तो second option भी आपको मैं दिखाता हूँ जैसा कि यहाँ पर second option है अब suppose करो आपको इसके answer लिखना है तो answer कैसे लिखोगे आपको सबसे पर लिखना होगा heading black से answer answer first का first का मान लो second part कर तो यहाँ पर आप second mention कर दो अगर मान लो आप first part कर रहे हो तो सिर्फ first mention करो उसके बाद मान लो आप B part सही है तो आप यहाँ पर लिख दोगे B part ठीक है B part में use of fats of giving energy है तो वो भी लिख सकते हो अगर नहीं लिखते हो तो question नहीं है इतने पर आपका answer सही होगा ठीक है इस त तरसे fourth में कोई internal choice नहीं है ठीक है आपको I think समझ आ गया होगा अगर नहीं है तो comment जरूर बताना मैं फिर समझा दूगा आपको ठीक है 6 होगया total 16 MC को इस question आने है आप देख सकते हो यहाँ पर 7th हो गया 8th हो गया 9th हो गया 9th भी optional है 10th question हो गया उसके बाद 11th जो है 11th देख से देख सकते हैं और करके आया हुआ एक में दूसरे में आपको choose the correct बताना है कौन से सही है उसके बाद last time से क्यों जो है 16 है ठीक है उसके बाद optional module का है 14, 15, 16 अगर आपने optional module एका किया 14, 15, 16 तो यह नहीं करोगे अगर आपने उसका नहीं किया है तो इसका 14, 15, 16 करोगे ठीक सब पार्ट है यहां पर आपको टोले 5 है ठीक है? 2 फॉल्स बताना है कोई 4 करने है that means 4 question करने है 2 number का तो एक question दो हाँ हाफ माकसा है यह half का, half का, half का, half का, half का कोई 4 करने है ठीक है इसी तरह है यहां पर match the following है चार है ठीक है आपको यहां पर चार नमबर के चार है मतलब हाफ माख से 20 है यहां पर ठीक है दो नमबर का है यहां पर 21 हो गया आपका 22 हो गया 22 में भी इन्होंने अब आप देखिए यहां पर 23 है 24 रूफ बताना आपको इसमें सारे करने को यह option नहीं दिया न इसलिए सारे करने एक question जो half marks पा है 25 है यहां पर अब यहां पर alternative question for visually impaired candidate यह आपको नहीं करना है ठीक है visually impaired candidate जो है इनके लिए होता है ठीक है 26 होगा आपका उसके बाद optional module A है 27-28 अगर housekeeping पढ़ा है तो आपके housekeeping वाला question कर लीजे ठीक है अगर आपने creative and embroidery किया है तो आप यह वाला जो है कर सकते है 28-29 ठीक है 27-28 and 29 ठीक है आप यहां से देख सकते हैं सारे questions चलिए optional module द्हान से देख कर करना आपने ठीक है यह 43 questions हो गए अब आप देख लिजेए इन सभी के answers ठीक है और जो आपने solve किया होगा या जैसे भी गया होगा स्क्रीन स्लोट लेकर रहते हो मैनेज कर सकते हो चेक कर सकते हो कि आपने कितने सही की है अगर इसका PDF चाहिए तो आप इन्हेंस की website से डाउनलोड कर सकते हैं अगर नहीं समझा रहा तो आप मुझे comment करके जरूर बता देना 27, 28 हो गया यह यहाँ पर देखिए half into 4 जैसे हमें बता रहा था वह लिखा हुए आपर 1 plus 1 अगर 4 question करने आपने दो नमबर गया तो अब इससी बात है जो पार्ट होगा आपका वह half marks का होगा ठीक है जैसे कि यहाँ पर भी देख लो आप लिखा हुए आप लिखा हुए वैसे ठीक है यह 42 हो गया लास्ट question यह आपका 43 answer है यहाँ पर 7th point है कोई भी आप 5 point लिखकर 5 marks ले सकते हो ठीक है लास्ट